What is the situation of bitcoin and crypto market? Saturday night आ चुकी है और जब भी किसी वीक का सैटरडे आता है, वीकेंड का टाइम आता है, तो वीकली कैंडल की बात होती है और वीकली कैंडल क्लोजिंग देने वाली है। लेकिन कल हमने देखा कि वीकली कैंडल क्लोजिंग से पहले, हालांकि अगर आप देखेंगे वीकली कैंडल क्लोजिंग से दो दिन पहले ही गेम हो गया, यानी कल फ्राइडे था और अगर आप देखेंगे इस कैंडल ने भी जो रुख है वो नीचे की तरफ ले लिया है। तो सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर पे bitcoin अभी चल रहा है, सिक्सटी नाइन से हम कल गिरे थे सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर तक, और अगर मैं देखूं तो ज़्यादा ऊपर नहीं आया, पैंसठ हज़ार के लो लगाए हैं और अभी अभी हमने सत्तासठ हज़ार आठ सौ यानी तकरीबन तकरीबन अगर मैं देखूं तो सत्तासठ हज़ार नौ सौ तक, अड़सठ हज़ार तक वापस आए हैं। ठीक है, सिचुएशन अभी अंडर कंट्रोल है, लेकिन पिछले चौबीस घंटे में कल रात से लेके अब तक बहुत अच्छे खासे लिक्विडेशंस हुए हैं। बहुत bitcoin ने लॉन्ग्स वालों की अच्छी खासी यहाँ पे लिक्विडेशंस की हैं, तो अलर्ट रहना पड़ेगा। छः दिन रह चुके हैं bitcoin हाल्विंग में, ठीक है, और बड़ा ही इम्पोर्टेंट टाइम है bitcoin हाल्विंग का जो आने वाला है। तो अभी सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर पे चल रहे हैं, कल है संडे और वेट करेंगे थोड़ा इस वीकली कैंडल क्लोजिंग का, इस वीक की क्लोजिंग कहाँ मिलती है हम। सबसे पहला अपडेट आ रहा है बिटगर्ट की तरफ से। तो बिटगर्ट की कंटिन्यू पार्टनरशिप्स हो रही हैं और अगर हम बात करें service AI your super assistant on X, new partner Bitgert B Rise is a rapidly expanding crypto project. और सर्विस एआई के साथ अब एक नई पार्टनरशिप हो रही है, किसकी? बिटगर्ट बी राइज। आज तो अगर हम टॉप गेनर्स में जाएं तो भैया टॉप गेनर्स का भी कुछ ऐसा हाल है जो हम I think bear run में देखते थे, जब टॉप गेनर्स के अंदर मोस्टली आठ परसेंट, चार परसेंट, नौ परसेंट है ना, इस तरह की लिस्ट, गेनर लिस्ट हमको बियर रन में दिखती थी। लेकिन आप देखो कितने टाइम के बाद ऐसी लिस्ट देख रहे हैं जिसके अंदर आप देखो रेड वाले कॉइन्स भी एंटर हैं, मतलब टॉप गेनर्स ये हैं। नौ परसेंट जियोस चल रहा है नया कॉइन, ऑप्स चल रहा है सात परसेंट। आज टॉप गेनर्स के भी हाल देखो दस परसेंट से ऊपर कोई कॉइन नहीं है। जैसमी है चार परसेंट, बी एन टी है टू परसेंट। तो कहीं ना कहीं वीकली कैंडल क्लोजिंग का प्रेशर है और सभी कॉइन्स को वीकली कैंडल क्लोजिंग देनी है, ठीक है। तो हो सकता है एक छोटा सा गेम हो जाए, लेकिन क्लोजिंग हमको इन्हीं इन्हीं लेवल्स पे या सिक्सटी फाइव तक या उससे नीचे भी मिल जाए, है ना। तो इस वीक की क्लोजिंग का वेट कीजिएगा, एंड पे भी जाके गेम हो सकता है। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे, जहाँ मार्केट प्रेशर में है वहाँ चेन लिंक के मूवमेंट हो रहे हैं। जी हाँ, छत्तीस lakh chain link, three point six million chain link हैं 54 मिलियन डॉलर के और ट्रांसफ़र होते हैं अननोन वॉलेट से अननोन वॉलेट के ऊपर। और 36 लाख में 7 लाख चेन लिंक और जोड़ देना जिसके वैल्यू 10 मिलियन डॉलर की, और ये भी ट्रांसफ़र होते हैं अननोन वॉलेट से बिट वेबो के। नेक्स्ट अपडेट है ड्यूच बैंक के सर्वे को लेके, और क्या सर्वे है, बैंक के इन्वॉल्वमेंट crypto को लेके ज़्यादा हो रहे हैं, लेकिन ये सर्वे क्या बता रहा है, over half expect crypto to become important asset class and payment method. मतलब इस सर्वे में क्या पता चल रहा है कि आने वाले टाइम में एक तो crypto, देखो कितने लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं। अगर 10% रिस्पोंडेंट्स की अगर हम बात करें, expect the price of bitcoin to be above $75,000 by year end, इस साल के एंड तक पचहत्तर हज़ार डॉलर देख लेंगे। और अगर हम देखें इसमें से which was conducted in March, और more than half 52% of respondent believe that cryptocurrency will become an important asset class. ये बहुत बड़ी बात है। बावन परसेंट इस सर्वे की माने तो बावन परसेंट लोगों को लगता है कि crypto market important asset class बनेगा और मेथड ऑफ पेमेंट ट्रांजैक्शन बनेगा इन द फ्यूचर. और अगर ये ऐसा होता है, ठीक है, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि एडॉप्शन भी चल रहा है, मास एडॉप्शन चल रहा है crypto का, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। In the future and compare to the less than 40% in the September 2023 survey. Next update है, it seems that whales bought Ethereum at the bottom. अब देखो प्राइस गिरा Ethereum का, bitcoin का, पूरी crypto मार्केट का, तो स्मार्ट वेल्स हैं खरीदने वाली, वो मौका मिस नहीं करती हैं। तो Ethereum की बाइंग को लेकर अपडेट है और वेल ने विड्रू किए हैं 37,000 Ethereum 120 मिलियन डॉलर के from Binance 4 hours ago, and this whale has uh, withdrawn 62,000 Ethereum 202 million dollar के from Binance in the past 5 days. और fresh whale wallet withdrew 7,300 in Ethereum from Binance and deposited into Pendle. ये Ethereum की स्टोरी है प्राइस गिरने पे। नेक्स्ट हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। सबसे पहली तो है ब्लैक रॉक को लेके। bitcoin ईटीएफ का शहंशाह, अगर हम बात करें ब्लैक रॉक, तो world largest asset manager BlackRock अब होल्ड करता है 2,70,000 bitcoin. कितने के हैं? 19 बिलियन डॉलर के, हज़ारों करोड़ के bitcoin ब्लैक रॉक होल्ड करता है। और 2,70,000 bitcoin की कीमतें बहुत ज़्यादा हैं, बहुत बड़ी हैं। और वर्ल्ड वाइड जो कुछ भी होगा उसका इम्पैक्ट मार्केट्स के ऊपर भी दिखता है, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, गोल्ड हो, सिल्वर हो, है ना, हर मार्केट पे असर दिखता है। और कुछ ऐसा ही हुआ है कल। वॉर की अपडेट हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है। और कल आपने देखा ईरान वर्सेस इसराइल का भी एक तरह से वॉर जो है स्टार्ट हुआ है, ठीक है। अब देखो वॉर सिचुएशंस भी इम्पेक्ट करती हैं crypto को। प्राइस डंप हुआ था कल ही, लेकिन कुछ अगर हम देखें रशिया यूक्रेन का जब वॉर हुआ था ना, तो प्राइस bitcoin के बड़े भी थे, अच्छे खासे सर्ज भी हुए थे, क्योंकि डिमांड बढ़ रही थी crypto की, bitcoin की, और प्राइस गिरे भी थे। और in the times of war, जब वॉर की सिचुएशंस होती हैं, वैसे तो वॉर सिचुएशंस बिल्कुल अच्छी नहीं है, है ना, बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। तो होता क्या है कि फाइनेंशियल मार्केट हो या बैंकिंग एसेंशियली हो, वो क्या करती हैं, स्टॉप कर देती हैं फंक्शनिंग, काम एक तरह से ठप हो जाता है। और a major war would increase demand for bitcoin massively. तो ये भी एक प्लस पॉइंट है कि अगर चीज़ें bitcoin crypto की तरफ बढ़ती हैं तो उनकी डिमांड बढ़ सकती है, और डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस भी बढ़ जाएगा। लेकिन फिर भी वॉर है, जो भी वर्ल्ड वाइड सिचुएशंस चल रही हैं उसको भी आपको अपने ध्यान में रखना है, क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है ना। बाकी जो अपडेट रहेंगे वो हम डिस्कस करते रहेंगे। नेक्स्ट अपडेट है, during the market drop four whales और इंस्टीट्यूशन डंप 31,000 Ethereum. एक तरफ तो कुछ वेल्स खरीद भी रहे हैं और कुछ वेल डंप भी कर रहे हैं। फोर वेल्स और इंस्टीट्यूशन डंप कर रहे हैं इकतीस हज़ार Ethereum. क्यूम्बरलैंड डिपॉजिट सत्रह हज़ार Ethereum fifty seven million dollar के टू एक्सचेंजेस, और इस वॉलेट ने भी डिपॉजिट किए हैं सात हज़ार नौ सौ Ethereum टू Binance, और इस वॉलेट ने भी डिपॉजिट किए हैं चार हज़ार Ethereum टू द एक्सचेंजेस। तो ये डंप की कहानी है, इकतीस हज़ार Ethereum डंप किए जा। नेक्स्ट अपडेट है ब्लॉक को लेके। ब्लॉक बहुत सारी एक्सचेंजेस पे रिसेंटली आया Binance को छोड़ के, है ना, बहुत सारी एक्सचेंजेस ने लिस्ट किया ब्लॉक को। और न्यू फ्यूचर अलर्ट, अलर्ट अगर आप देखेंगे, block USDT perpetual swap trading up to fifty X is live. मतलब फ्यूचर्स के अंदर लिस्ट किया ओकेएक्स ने, फ्यूचर ट्रेडिंग के लिए भी अवेलेबल कर दिया और फिफ्टी एक्स का लेवरेज रखा है, ठीक है, यूज़ मत कीजिएगा। और ब्लॉक की लिस्टिंग फिफ्टी एक्स लेवरेज के साथ फ्यूचर्स में, वो भी ओकेक्स एक्सचेंज के ऊपर। मार्केट का माहौल बिल्कुल गर्म है, और क्यों गर्म है भैया, बहुत कुछ होने वाला है। हाल्विंग तो सिर पे है, लेकिन Asia is coming to the bitcoin party. Bitcoin ETF के अप्रूवल यूएस में तो मिल चुके हैं, लेकिन हांगकांग में अप्रूवल मिलने वाले हैं पंद्रह April को, है ना, मतलब पंद्रह April की डेट है मंडे की, और बहुत जल्दी अप्रूवल मिल रहे हैं bitcoin हाल्विंग से पहले। ये बहुत बड़ा स्टेप है। क्या इम्पैक्ट रहेगा bitcoin के प्राइस पे नेक्स्ट वीक की स्टार्टिंग। हांगकांग की बड़ी खुशखबरी से दूसरी खुशखबरी है, South Korea will approve bitcoin ETF। अब देखो, हर कोई, हर कंट्री क्या कर रही है, bitcoin ईटीएफ अप्रूवल दे रही है और मिल भी जाएंगे, है ना। साउथ कोरिया भी इस लिस्ट में है, जल्दी bitcoin ईटीएफ वहाँ भी आ सकते हैं। और Chinese fund managers launching bitcoin ETF, तो चाइना भी, चाइनीज फंड मैनेजर्स भी इन्वॉल्व हैं crypto bitcoin के अंदर। सबकी निगाहें, बड़े बड़े बिलियनियर्स, बड़ी बड़ी कंपनीज आज सबकी निगाहें किस पे हैं? सिर्फ और सिर्फ bitcoin पे हैं, ठीक है। और यही रिजल्ट है कि ये सब अपडेट हमको देखने को मिल रहे हैं। तो जहाँ ब्लैक रॉक अच्छी खासी bitcoin की होल्डिंग्स रखता है दो लाख सत्तर हज़ार की, वहीं यूएस गवर्नमेंट की अगर बात करें, यूएस गवर्नमेंट भी लिस्ट में ऊपर है और दो लाख से ज़्यादा bitcoin है यूएस गवर्नमेंट, अमेरिकन गवर्नमेंट के पास। तो US government top chart as one of the largest holder of BTC with over two lakh twelve thousand bitcoin worth of fourteen billion dollar per Arkham. तो चौदह बिलियन डॉलर के bitcoin दो लाख बारह हज़ार यूएस गवर्नमेंट के पास। तो बड़े बड़े वेल्स, बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस गेम कर रहे हैं इस टाइम पे Ethereum को लेके। तो भैया एफ टी एक्स और अल्मेडा भी पीछे क्यों रहे हैं? ये हैं बियर रन के बैंकरप्ट प्लेयर्स, है ना, मतलब इनके पास जो एसेट्स हैं वो कहीं ना कहीं खतरे की लिस्ट में है। तो research liquidators truly have a knack for choosing their exit points. तो just eight hour ago they deposit पच्चीस सौ Ethereum आठ मिलियन डॉलर के to Coinbase at three thousand four hundred dollar before the recent dump, है ना, मतलब पहले ही गेम किया है। और F T X and Alameda have deposit fifteen thousand Ethereum fifty eight million dollar के into centralised exchanges at three thousand six hundred and fifty nine dollar and dramatic price changes tended to the follow afterward, ठीक है। तो Ethereum को लेके गेम बड़े बड़े वेल्स इंस्टीट्यूशंस के और एफ टी एक्स अल्मेडा के। तो बिल्कुल bitcoin स्पॉट ईटीएफ अप्रूवल मिलने वाले हैं और सोर्सेज क्या बता रहे हैं, पहले हांगकांग में मिलेंगे, हांगकांग की डेट है पंद्रह April की, तो बहुत बड़ा दिन है फिफ्टीन April का, नया वीक भी एक तरह से शुरू हो जाएगा। और सोर्सेज से Hong Kong set to approve first bitcoin ETF as early as Monday. देखो कितनी जल्दी यहाँ पे अप्रूवल मिल रहे हैं, है ना। और अगर मैं बात करूँ हार्वेस्ट, हैशकी और Bosera ETF likely to debut in Hong Kong next week, तो ठीक है। और following the approval of eleven spot bitcoin ETF in the US, their counterpart in Hong Kong are now anticipated to secure the nod from the, तो भैया अब यहाँ पे हार्वेस्ट, हैश की और बोसेरा के अप्रूवल मिल जाएंगे ईटीएफ के हांगकांग के अंदर। नेक्स्ट अपडेट है Dogecoin को लेके। आज Dogecoin के भी मूवमेंट हो रहे हैं और 74 मिलियन Dogecoin है 12 मिलियन डॉलर के ट्रांसफर होते हैं अननोन वॉलेट से रॉबिनहुड। अभी 74 मिलियन Dogecoin निकले थे, उसमें आप 150 मिलियन और जोड़ दीजिए। Dogecoin की भी हलचल तेज है और 150 मिलियन भी Dogecoin निकले हैं। 26 मिलियन डॉलर के ट्रांसफर होते हैं रॉबिनहुड से अननोन वॉलेट के ऊपर। लास्ट एंड फाइनल में बात करेंगे, अभी हम Ethereum की बात कर रहे थे और लिक्विडेशंस के हीट मैप क्या चल रहे हैं अब 24 घंटे के अंदर। पिछले 24 घंटे के जा चुके हैं, पिछले 24 घंटे में भी 800 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशंस हैं।
अगर आप देखेंगे पिछले एक घंटे में आठ मिलियन डॉलर लॉन्ग्स के लिक्विडेशन हुए हैं, सबसे ज़्यादा Ethereum के अंदर। bitcoin के दो मिलियन डॉलर के हैं और आप देखोगे लिक्विडेशन पिछले एक घंटे का पूरा ग्रीन है, कहीं भी शॉर्ट्स के लिक्विडेशन नहीं है, सिर्फ बड़े बड़े लिक्विडेशन हुए हैं लॉन्ग्स के। और 25 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन है पिछले एक घंटे के अंदर। चार घंटे में अट्ठाईस मिलियन डॉलर लॉन्ग्स के हैं और 24 घंटे के अंदर 846 मिलियन डॉलर के लिक्विडेशन है, 727 मिलियन डॉलर लॉन्ग्स के, 119 मिलियन डॉलर शॉर्ट्स के और दो लाख बावन हज़ार ट्रेडर को लिक्विडेट किया है मार्केट ने। तो अच्छे खासे लिक्विडेशंस हैं और five to six thousand crore rupees के लिक्विडेशन टोटल आठ सौ छियालीस मिलियन डॉलर के। तो आज की इस वीडियो करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।